Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और उनकी पत्नी पूर्व विधायक Nirmala Devi को रांची की सिविल कोर्ट ने बरी कर दिया है। पूर्व मंत्री योगेंद्र साव व पत्नी पूर्व विधायक Nirmala Devi पर खनन कार्य में बाधा डालने व धारा एक सौ चौवालीस का उल्लंघन करने का केस चल रहा था। रांची सिविल कोर्ट के अपर न्यायुक्त विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने दोनों आरोपियों को साक्ष्य और गवाह के अभाव में बरी किया है। हजारीबाग जिला के एन टी पी सी द्वारा किए जा रहे भूमि अधिग्रहण के खिलाफ योगेंद्र साव और Nirmala Devi अपने समर्थकों के साथ सोलह सितंबर दो हज़ार सोलह से कफन सत्याग्रह कर रहे थे। इस दौरान एन टी पी सी के खनन स्थल की ओर से जाने वाली मार्ग पर निजी वाहन को खड़ा कर जानबूझकर सड़क जाम कर दिया गया था, जिससे खनन कार्य बाधित हो गया था। इसे लेकर योगेंद्र साव व Nirmala Devi के खिलाफ बड़का गांव थाना में कांड संख्या दो सौ पच्चीस बटा सोलह के तहत मामला दर्ज किया गया था। इस मामले में अभियोजन पक्ष के द्वारा दो गवाहों की गवाही दर्ज कराई गई थी, जो दोष सिद्ध नहीं कर पाया। इससे पहले भी योगेंद्र साव और उनकी पत्नी Nirmala Devi को एक मामले में कोर्ट ने बरी किया है। ऐसे तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए gn bharat.
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।